हेलो एवरीवन, मैं शशि आप सभी का स्वागत करती हूँ यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आलू के चिप्स बना रही हूँ, तो इसके लिए मैंने आलू को पहले से छील के रखा हुआ है और पानी में डाल दिया है क्योंकि आलू बहुत ही जल्दी काले पड़ जाते हैं। तो अब हम इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे और आलू का जो साइज़ है वो हमें पहले ही बड़े साइज़ का लेना है ताकि हमारे जो चिप्स है वो थोड़े बड़े बने, क्योंकि जब हम इसे सुखाएँगे तो इसका जो साइज़ है वो खुद ही कम हो जाता है। तो इस तरीके से मैं नाइफ़ से इसे कट कर रही हूँ चिप्स को, और आपके पास अगर चिप्स कटर है तो आप उससे इसे कट कर सकते हैं। तो पतले पतले स्लाइसेस हम इसके निकालते रहेंगे इस तरीके से, और पहले एक आलू के चिप्स निकाल लेंगे, फिर उसे पानी में डाल देंगे ताकि ये काले ना पड़े। और आलू में जितना भी स्टार्च था वो सारा मैंने वॉश कर लिया है दो तीन पानी से। पानी यहाँ पहले से उबलने के लिए रखा था, तो इसमें मैं एक बड़ा चम्मच नमक डाल दूंगी और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। नमक हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि जो चिप्स है वो हमारे थोड़े नमकीन बने, उसमें काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है नमक से। तो यहाँ पे मैंने सारे चिप्स जो रखे थे कट करके उसे गर्म पानी में डाल दिया है। तो इसमें हम एक उबाल आने देंगे और ओवर कुक हम इसे बिल्कुल भी नहीं करेंगे। जैसे ही इसमें उबाल आ जाएगा तुरंत हम चिप्स को अलग कर देंगे। तो ढक्कन लगा के मैंने इसे रख दिया है। तो पाँच मिनट यहाँ हो गए हैं और उबाल भी इसमें आ गया है। तो एक बार हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरीके से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। आप चाहे तो इसे चेक कर सकते हैं, अगर ये हल्के से सॉफ्ट हो जाए तो इसे हम निकाल के अलग कर देंगे। तो गैस मैंने यहाँ बंद कर दी है और यहाँ एक बर्तन ले लिया है, इसके ऊपर छन्नी रख देंगे। और अब हमने जो आलू के चिप्स बॉईल करने के लिए रखे थे उसे यहाँ पे डाल देंगे। ये चिप्स मैंने सारे यहाँ निकाल लिए हैं एक छन्नी में और इसे अब हम ले चलते हैं धूप में। तो इसका सारा पानी अच्छे से ड्रेन हो गया है। और छत में मैंने एक बेडशीट डाल दी है कॉटन की, धुली हुई साफ़ सुथरी। तो इसके ऊपर सारे चिप्स हम फैला देंगे। चिप्स को मैंने यहाँ पे पूरी बेडशीट में अलग-अलग फैला दिया है और दो तीन घंटे के बाद फिर से इसे पलट दिया था। तो चिप्स को सूखने में यहाँ पे दो दिन लग गए हैं। काफ़ी अच्छे से चिप्स हमारे सूख गए हैं। अब हम इसे स्टोर कर सकते हैं, महीने, दो महीने, छः महीने, साल भर भी इसे स्टोर कर सकते हैं। और जब भी मन करे तो निकाल के इसे फ्राई कर लो और चाय के साथ या फिर बच्चों को, सभी को ये चिप्स बहुत पसंद आते हैं, छोटे हो चाहे बड़े हो।
सुबह मैंने यहाँ पे पूड़ी बनाई थी तो इसी कढ़ाई में मैंने इसे फ्राई कर लिए है बच्चों के लिए। ये जो chips है स्पेशली मैंने होली के लिए बनाए हैं, क्योंकि आजकल काफ़ी अच्छी धूप आती है, chips बहुत ही जल्दी सूख कर तैयार भी हो जाते हैं और काफ़ी समय तक हम इसे स्टोर भी कर सकते हैं। जब भी बच्चों का और बड़ों का कुछ खाने का मन हो तो इसे फटाफट से फ्राई करके इसे सर्व कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करना, दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करना। चैनल में पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना। आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।